वेलकम बेक टू मैं चैनल आप सभी कैसे हैं आसा करती हो कि आप सभी अच्छे ही होंगे मैं यहां अच्छी हूँ देखते देखते दुर्ण पुजा खतम हो चुका है सब कोई अपने अपने काम में लग चुके हैं आज मैं बनाने जा रही हूँ ब्रेट रोल बनाने के में क्या-क्या सामगरी नहीं हूं आप देखिए ब्रेट रोल बनाने के लिए मैंने यहां पर चार बड़े साइच का ब्रेट लिए हैं कुछ बॉयल आलू और मसाला में कदू कस्किया हुआ अधरक ये मसाला सब्जी मसाला चिली फ्लेक्स और यहां पर सफेद तीन जीरा और धनिया का पाउडर स्वाथ अनुसार नमक देने के लिए और हल्ती और कुछ कसुरी मेथी तो देखिए मैं कैसे बनाती हूं ब्रेट रोल सबसे पहले मैं इहां पर ब्रेट का ये साइट बला हिस्चा इसको कट करके निकाल दूंगी इस तरह तो फ्रेम्स ये सब फेका नहीं जाएगा ये सब काम में आ जाएगा देखिए ये सब क्या काम में लगता है ये पूरा ऐसे हो गया है पूरा चारो तरफ सब ब्रेट का यहां पर चारो तरफ कट कर लूंगी साइड वाला हिस्चा इस तरह इस तरह देखिए मैं साइट वाला हिस्चा कट कर लिया मैंने अब इसे क्या करना है एक बॉल लेना है इसमें इसको टुकडा टुकडा करके डाल देना है चार ब्रेट को मैंने यहां टुकडा टुकडा करके डाल दिया दिखिए छोटे छोटे टुकडे में यहां डाल दियू इसके बाद यहां पर क्या करना है यह जो बॉल लालू लिये थे इसको मैस करके यहां पर डाल देना है यह देखिए इस तरह इस तरह आप इसमें जो जो मसाले हम लिए थे उसको यहां पर मीक्स कर देना है अगर धन्यापत्ता आपके पास हो तो आप डाल सकते हैं मेरे पास नहीं है स्वाद अनुसर नमक डाल देंगे यहां पर थोड़ा सा हल्दी पाउडर थोड़ा सा कसुरी मेथी प्रसुरी मेथी में फ्लेवर बहुत अच्छे आता है फिर इसको मैं हाथ से अच्छी तरह मिला लूँगी यह पुरा जैसे डो बनता है उसी तरह आप एक डो बना लेंगे इसको अच्छी तरह मिला के देखिए आपके पास अगर पोटाटो मेसर है तो उसमें भी आप कर सकते हैं पर मेरे को हाथ से ही सुविधा लगता है इसलिए मैं हाथ से ही इसको मिक्स कर रही हूं देखिए यह अच्छी तरह मेक्स हो चुका है देखिए यह डो अच्छा से डो बनके तैयार हो चुका है अब इसको हम रख देंगे यह जो साइड वाला हिस्सा है इसको मैं ग्राइंडर से ग्राइंड कर लूँगी यह यह ब्रेट रोल बनाने में सहायता करेगी तो देखिए मैं किस तरह इसको ग्राइंड करके रखते हूं मैं देखिए यह जो ब्रेट का साइड वाला हिस्सा था वो मैंने ग्राइंड कर लिया है अब क्या करना है मुझे यहां से हाथ में फ़ड़ा सब तेल लगा के चिकना कर देना है फिर यहां से यह के के घोल लेकर आलो जो मिक्स है इसे मैंने इसे करके रोल बना देना है देखिए इस तरह इस तरह एक एक करके रोल बनाते जाओंगे आप कोई भी सेट ले सकते हैं बड़ा भी कर सकते हैं थोड़ा यह देखिए इस तरह एक एक करके पूरा डोल में मैं रोल बना लूँगे यह हुआ इसको फिर इसमें ऐसे लपट के चान देना है बन जाएगा ब्रेड रोल देखिए इस तरह यह केक करके मैं करते जाओंगे और फिर चान दूँगे इस तरह लेपट के यह बन इस तरह इस देखिए मैं सारे रोल बना ली हूँ अब मैं क्या करूंगे ना ग्यास में मैं गडाई देके तेल चड़ा दी हूँ तेल मेरा गरम हो चुका है अब एक एक करके मैं छांते जाओंगे अब लेखिए अची तरह कराम हो चुका है इस देल जीए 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 वो जन्दी से ये जेज हो जाता है देखिए कितना सुन्दर कलर आ चुका है अब इसे मैं उतार दोंगे इस तरह मैं एक एक करके सब चांते जाएं इस देखिए मेरा ब्रेड रोल बनके त्यार हो चुका है है ना कितनी सुन्दर आप भी ट्राइ किजिए आप भी बनाईए और कॉमन करके मेरे को बताईए कि कैसा लगा अगर मेरे रेसिपी भी थोड़ी अच्छी भी लगे तो आप लाइक से और सबस्क्राइब जरूर किजिएगा कॉमन करना मत बुलिएगा मिलते हूँ आप से नई ब्लॉग में तब तक के लिए बाई टेक क्यार